हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका thinkias में फ्रॉम अनमोल ठाकुर। आज हम देखने वाले हैं India एंड चाइना के रिलेशनशिप के ऊपर, जिसमें s jaishankar ने बहुत ही कड़े शब्दों में चाइना के जो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रही है India के साथ उसमें जवाब दिया है और चाइना को ये बोला है कि चाइना को अब अपनी इंटरनेशनल सिचुएशन समझनी चाहिए और रियली जो बॉर्डर पे कर रहे हैं वो उन्हें नहीं करना है। ऐसा उन्होंने साइप्रस के अभी रिसेंट विजिट में बोला और आप सब ने देखा होगा जितने भी सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू Jaishankar जाते हैं तो वहां पे वो बात रखते हैं कि चाइना को बॉर्डर से अपने ट्रूप्स हटाने चाहिए। और अभी रिसेंटली उन्होंने क्लियरली बोला India एंड चाइना के रिलेशनशिप अच्छे नहीं हैं because China ने अपने ट्रूप्स बॉर्डर पे डिप्लॉय करके रखे हुए हैं। तो इस न्यूज़ को जानने के साथ मैं चाहता हूं कि आप एक छोटे से क्वेश्चन का आंसर भी दें जो आप सबको I think पता होगा, और नहीं भी पता हो तो मैं चाहता हूं आप कोशिश करें कमेंट बॉक्स में लिखें, because creative mind की एक एबिलिटी अलग होती है और आप पूरे वीडियो में चीज़ों को बेटर वे में समझ पाओगे। तो which line divide India and China international boundary line? पहला ऑप्शन है आपके पास मैकमोहन लाइन, दूसरा है रेड क्लिफ लाइन और तीसरा डुरांड, चौथा जॉनसन लाइन। आप इसमें से एक को जल्दी से पिक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं वीडियो खत्म होने से पहले इसका आंसर आपको जरूर दूंगा। s jaishankar ने एक्चुअली में ये मीटिंग चल रही थी साइप्रस में, जब यू एन की विजिट हुई थी साइप्रस के अंदर, तो हमारे बहुत सारे पीस कीपर्स मिशन है, आप सभी जानते होंगे, ब्लू हेलमेट के अंदर आते हैं। यहाँ पे उन विजिट के होते हुए जब उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा कि आपका और चाइना का भी रिलेशनशिप कैसा चल रहा है, मींस India एंड चाइना का, तब Jaishankar ने क्लियरली बोला India एंड चाइना के रिलेशनशिप अच्छे नहीं हैं because China ने अपने ट्रूप्स को बहुत ही हैवीली डिप्लॉय करके रखा हुआ है India एंड चाइना के बॉर्डर पे। तो इसके साथ आप ये देखोगे कि ये मैप रहा आपका और इस मैप में थ्री मेन फोकल पॉइंट है जो कि आपको बहुत ही क्लियरली अंडरस्टैंडिंग के साथ पता चलेगा कि इतना ज़्यादा हमारे साथ चाइना का प्रॉब्लम होता क्यों है। पहला है वेस्टर्न सेक्टर, दूसरा सेंट्रल सेक्टर और तीसरा है आपका ईस्टर्न सेक्टर। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए इन तीनों जगहों को जब आप देखोगे तो ये रहा मेनलैंड ऑफ चाइना। अब जब चाइना और India का जो फर्स्ट फोकल पॉइंट हुआ था, जिससे मेजरली हम मानते हैं नाइनटीन सिक्सटी टू, वो हुआ था अरुणाचल प्रदेश में, और वही अभी हो रहा है यहाँ पे भी, because यहाँ पे आपको तवांग मोनेस्ट्री मिलेगा, जिस तवांग मोनेस्ट्री में दलाई लामा नाइनटीन फिफ्टी नाइन में चाइना से डायरेक्टली India आए थे। तो इस प्लेस को चाइना एक बहुत ही कंटेस्टेड पॉइंट लेता है और पूरे के पूरे इवन अरुणाचल प्रदेश को चाइना बोलता है कि ये चाइना का पार्ट है, India का पार्ट नहीं है। लेकिन इवन अरुणाचल के बच्चे बच्चे से आप पूछो तो वो बोलते हैं भारत माता की जय। तो ये बात चाइना को बहुत ही ढंग से समझ में आएगा इन फ्यूचर, because India अब वो India नहीं रहा नाइनटीन सिक्सटी टू का। India अब जवाब देना जानता है और किस तरह से चाइना को उनकी प्लेस दिखानी है ये बात भी।
तो इन तीनों प्लेसेस को आपने देखा। अब इन तीनों प्लेसेस को जानने के बाद आपको पता चलेगा माओ जेडोंग के बारे में। तो माओ जेडोंग जो थे एक्चुअली वो बहुत ही ज़्यादा रेडिकल लीडर थे। उन्होंने बोला था power comes through the barrel of gun. तो माओ जेडोंग का ऐसा कहने के बाद एक्चुअली उन्होंने सच में पूरी की पूरी कम्युनिस्ट पार्टी जो खड़ी की है वो पावर ऑफ गन से खड़ी की है और लोगों को मार करके। ये बोला जाता है कि आज तक के सबसे बड़े डिक्टेटर का अगर आप नाम जानो तो वो माओ जेडोंग है, क्योंकि उन्होंने खुद स्वीकारा है कि उन्होंने नियरली ट्वेंटी लाख पीपल को मारा था चाइना में कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन के टाइम पे, जो कि आफ्टर नाइनटीन फोर्टी नाइन उन्होंने ऐसा करना शुरू किया था अंडर रेड आर्मी। तो आप इन चीज़ों तीनों चीज़ों को मैं इसलिए माओ जेडोंग से रिलेट कर रहा हूँ because माओ जेडोंग ने फाइव फिंगर रूल रखा था, जिसमें उन्होंने इन तीनों पॉइंट को थ्री फिंगर एरिया में दिखाया था और ये बोला था कि ये थ्री फिंगर्स जब तक चाइना के पास नहीं होंगे चाइना तब तक सुपर पावर नहीं बन पाएगा। इसीलिए चाइना हमेशा से कोशिश करता आ रहा है और उनका इवन नाइनटीन सिक्सटी टू से लेकर के अभी तक का ये एजेंडा है कि वो कैसे भी इस जगह को हथियाएं और माओ जेडोंग के सपने को पूरा करें। उसके साथ आप ये मैप देखोगे जिसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि कौन कौन से लाइन डिफाइन करते हैं, और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था वो है मैकमोहन लाइन डिवाइड करता है इंडिया एंड चाइना के बॉर्डर को अरुणाचल प्रदेश के पास, जो कि आपको मैंने थर्ड एरिया में दिखाया था ईस्टर्न साइड में। अब ये जो सेंट्रल एरिया आप देख रहे हो यहाँ पे आपको नेपाल दिखेगा और यहाँ पे ये है भूटान। ये दोनों कंट्री इंडिया को सपोर्ट करते हैं कहीं ना कहीं, और भूटान तो आप जानते ही हो, ये मतलब ऐसा समझ लो लंगोटिया जा रहे हैं हमारे देश के। तो हम जो भी कहते हैं ये मानते हैं, और इवन उनका जो external affairs minister का जो पूरा का पूरा काम होता है वो कहीं ना कहीं इंडिया उनका साथ देता है, भागीदारी रहती है उसको अच्छे से संभालने में। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप देखो तो इन दोनों जगहों पे कंट्रीज को देखने के बाद आपको पता चलेगा चाइना ने रिसेंट टाइम में बहुत ही ज़्यादा हैवली फोर्स डिप्लॉयमेंट कर रखा है इन दोनों कंट्रीज के पास, ताकि इनके ऊपर प्रेशर बना सके। और कहीं ना कहीं नेपाल जो है वहाँ पे कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन आने के बाद बाद आपने ओली के वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर पहले थे ओ, ओली, उनकी बातें सुनी, और अभी वहाँ पे प्रचंडा आए हैं जो कि एक्चुअली कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन को सपोर्ट करते हैं नेपाल में, और इसके कारण उनका चाइना के साथ बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप रहता है। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप समझो और उसके बाद अगर आप देखो अक्साई चीन, जिसके पास पाकिस्तान का सपोर्ट है, because जो पी ओ के है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, यहाँ से पाकिस्तान सपोर्ट करता रहता है और चाइना उसके वजह से आसानी से इस एरिया में बना हुआ है दोनों फ्रंट के वार लड़ने के लिए। तो अक्साई चीन भी आप जानते होंगे नाइनटीन सिक्सटी टू वार के बाद ही चाइना ने हथियार लिया था। इन सारी चीज़ों को देखो तो इशूज जो है हमारे चाइना के साथ वो एल ए सी को सेपरेट करते हैं तीन विभाग तीन भागों में, जो कि मैंने आपको बताया ईस्टर्न सेक्टर अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के एरिया को। दूसरा हो गया आपका मिडिल सेक्टर, जो कि मिडिल सेक्टर जिसे सेंट्रल सेक्टर भी बोलते हैं, उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश। और तीसरा हो गया वेस्टर्न सेक्टर जो कि लद्दाख का एरिया है। अब चाइना जो है क्लेम करता है around ninety thousand square kilometre Arunachal Pradesh का, जो कि इंटायर स्टेट ही है, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बोला वहाँ के बच्चे बच्चे से जाके पूछे वो बोलेंगे भारत माता की जय।
और एरिया जो है वो जनगन एरिया स्पेशली जो है चाइनीज लैंग्वेज थोड़ा सा बोलती है, मैंड्रिन बोलती हैं वो लोग। और उसके साथ जो साउथ तिब्बत है वहाँ पे भी चाइना अपना क्लेम दिखाता रहता है। तो इन सारी चीज़ों के साथ अगर आप देखो तो चाइना जो क्लेम कर रहा है वो कभी पॉसिबल होने वाला नहीं है, because Bharat अब उनके पावर एम्बिट से बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है। अगर आप इस वर्ल्ड मैप को देखो तो यहाँ पे आपको मैं क्लियरली दिखा सकता हूँ चाइना के पास प्रॉब्लम क्या है। देखिए चाइना के जितने बड़े बड़े स्टेट्स हैं वो सारे उनसे चाहते हैं अलग हो जाए। अगर आप यहाँ पे जिंगजियांग प्रोविंस को देखो और उसके साथ आप अलग अलग जगहों पे देखो, यहाँ पे इस साइड में भी देखोगे तो ये रसिया में मिलना चाहते हैं, इधर मंगोलिया का एरिया है जो कि उनके साथ नहीं रहना चाहता है। अब इन सारी चीज़ों के साथ चाइना चाहता है कि वो अरुणाचल प्रदेश में आए, जहाँ के लोग ही नहीं चाहते हैं कि वो चाइना की बातें भी करे इवेंचुअली। और वहाँ के लोगों ने तो इवन ये बोला जब तवांग में क्लैश हुआ था कि हमें ट्रेन करो ताकि हम चाइना वालों को मुंह पे मार सकें। ठीक है, यहाँ पे आपको तवांग मोनेस्ट्री दिखेगा। आप देख सकते हो इस एरिया में कितनी ज़्यादा ठंड है, जिसके वजह से बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इवन सोल्जर्स को वहाँ पे रहने पे। लेकिन हमारे India के सोल्जर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे से वहाँ पे डटे हुए हैं। तो इस वर्ल्ड मैप को देखते हुए आपने तीनों सेक्टर्स को देखा और सारे सेक्टर्स को समझने के बाद आपको क्या लगता है आप जरूर लिखिएगा। और जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर मैंने आपको दे दिया है, मैकमोहन लाइन और चाइना को India और किस तरह से सप्रेस करना चाहिए, हम सबकी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसके बारे में सोचें। और जो भी आप लिखोगे मैं कोशिश करूंगा उसे पिन करने की और आपसे हो सकता है बात भी करूं। So thank you for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप ये वीडियो कंटिन्यूअस देख पाएँ इंटरनेशनल अफेयर्स पे और न्यूज़ से भी रिलेटेड, जो कि यूपीएससी प्रोस्पेक्टिव और अदर एग्जामिनेशन जो India के प्रोस्पेक्टिव से होगा वो आप तक पहुंच सके। Thank you for watching guys.